Hey guys, welcome back to the ScreenSavvy. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ Do Aur Do Pyaar मूवी को। ये मूवी एक कपल के बारे में है। दोनों का ही बाहर अफेयर चल रहा है, पर अभी तक डिवोर्स नहीं दिए हैं और लगता भी नहीं है कि ये कभी कुछ कन्फेस कर पाएंगे। मूवी फनी तो नहीं है। देखते हैं कि कैसे ये अपने न्यू न्यू पार्टनर्स के पास न्यू लाइफ स्टार्ट करने जा पाएंगे। अब बिना टाइम वेस्ट किए स्टोरी स्टार्ट करती हूँ। स्टार्टिंग में काव्या अपने बीएफ विक के साथ बाहर आई है। विक को न्यूयॉर्क जाना है, पर काव्या को यही मुंबई में एक फ्लैट लेकर उसमें विक के साथ रहना है। विक के लिए काव्या ही उसका घर है। ये काव्या को बहुत लव करता है। दूसरी साइड अनिरुद्ध अपनी जीएफ नोरा के साथ है। नोरा एक एक्ट्रेस है, ये अभी रोल पाने को स्ट्रगल कर रही है। नोरा जितना एग्रेसिव है, अनिरुद्ध उतना ही ज़्यादा स्वीट। ये अपने फादर की डेथ के बाद उनकी कंपनी को ना चाहते हुए भी फैमिली की रेस्पॉन्सिबिलिटी उठाने को चला रहा है। अनिरुद्ध का टैलेंट सिंगिंग था, बट इसको अपना ड्रीम छोड़ना पड़ गया था। नाइट में काव्या और अनिरुद्ध घर पे मिले। ये दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, पर इनको आपस में ठीक से बात किए भी फाइव इयर्स हो चुके हैं। दोनों एक बेड पर सोते हैं पर साथ नहीं है। फिर next day Kavya again Vic के साथ है। तभी अनिरुद्ध की कॉल किसी सामान के बारे में पूछने को आ गई। विक अब काव्या के लिए बहुत पॉजेसिव है। ये नहीं चाहता कि काव्या अनिरुद्ध से बातें करे। काव्या को भी थोड़ा गिल्ट फील होता है। ये कल को ही लॉयर से बात करेगी डिवोर्स पेपर्स के लिए। उधर नोरा भी अनिरुद्ध को काव्या को सब बताकर अलग होने को बोल रही है। अनिरुद्ध और काव्या की शादी को बारह साल हो चुके हैं। इनकी लव मैरिज हुई थी। इतना टाइम एक साथ बिताया है तो अभी दोनों के लिए कन्फेस करना हार्ड है। आज नोरा अनिरुद्ध को फोर्स कर रही है काव्या को सब बताने को, क्योंकि इसने अपने पीरियड मिस कर दिए हैं और इसको डर है कि ये प्रेग्नेंट है। बट जब अनिरुद्ध घर आया तो पता चला कि काव्या की दादा की डेथ हो गई है। काव्या सबसे ज़्यादा क्लोज उन्हीं के थी, तो काव्या उठी अपने घर जा रही है। अब अनिरुद्ध भी इसके साथ जाएगा क्योंकि इन्होंने भागकर शादी की थी, तो काव्या को वहाँ फैमिली का गुस्सा फेस करना पड़ेगा, इसलिए अनिरुद्ध भी काव्या को सपोर्ट करने को जाने लगता है। रास्ते में इनको शादी से पहले के थ्री इयर्स डेटिंग वाले डेज याद आ रहे हैं। आज इनकी ऐसी कंडीशन है कि इनके बीच बातें ही नहीं होती, पर ये जर्नी इनको थोड़ा स्माइल करा पाई। फिर घर पे सारे रिलेटिव्स की गॉसिप और काव्या के फादर का गुस्सा इन दोनों के अंदर एक दूसरे के लिए प्रोटेक्टिव फीलिंग्स ले आते हैं। काव्या का भाई अब्रोड में है तो आज नहीं आ पाएगा, इसलिए दादा का क्रिमिनेशन कल होगा। इनको आज यही रुकना होगा। नाइट में ये सिंगल बेड पर सोए तो और क्लोज आ गए। नेक्स्ट डे काव्या के फादर का गुस्सा कि काव्या डॉक्टर नहीं है, बस डेंटिस्ट है और अनिरुद्ध की छोटी सी कंपनी है। काव्या के अपने फादर से पहले कभी नहीं बनी। आज ये ताने सुनकर काव्या गुस्से में घर से चली जाती है। ये दोनों पास के बार में गए और अनिरुद्ध काव्या को हंसाने का ट्राई किया अपने बैड जोक से। यही इन दोनों ने ड्रिंक की और फिर अपने कॉलेज डेज वाले फेवरेट सॉन्ग पर डांस किया। ये रात को टल्ली होकर घर आए।
आज ये एक दूसरे की कंपनी को एंजॉय कर रहे थे, पर फिर इनकी फैमिली ने आकर सब गड़बड़ कर दिया। अब दादा का क्रिमिनेशन हुआ और ये वापस अपने घर आ गए। अनिरुद्ध को नोरा अपने पास बुला रही थी और काव्या को विक, पर ये तो इस ट्रिप के बाद एक दूसरे के इतना क्लोज आ गए थे कि ये घर आकर इंटीमेट हुए। नोरा का प्रेगनेंसी टेस्ट रिजल्ट नेगेटिव आया है। अनिरुद्ध इसको ओटी से आने के बाद मिलने ही नहीं आया तो इसको गुस्सा आ गया और ये अनिरुद्ध को उसकी कंपनी में ही मिलने चली गई। अनिरुद्ध इसको कल के बारे में कुछ नहीं बताया। ये आज भी काव्या के दादा की डेथ का बहाना दे रहा है। डेथ की वजह से काव्या को सच नहीं बता पाया। अब काव्या को मनाने को आज प्रॉपर डेट पर ले गया और वहाँ आज रात इसी के साथ रहने का प्रॉमिस कर दिया। उधर विक भी काव्या से गुस्सा है क्योंकि ये भी विक से मिलने नहीं आई थी। विक इसको नेक्स्ट थ्री वीक्स के बाद न्यूयॉर्क चलने को बोल रहा है ताकि वहाँ न्यू लाइफ स्टार्ट कर पाए। तभी अनिरुद्ध का कॉल आ गया। ये बहाना दे रहा है कि आज घर नहीं आ पाएगा, पर फिर दोनों ने कॉल पर फ्लर्ट करना स्टार्ट कर दिया और इनका फ्लर्ट अगेन नाइट में घर पे आके ख़त्म हुआ। अनिरुद्ध नोरा को अगेन छोड़कर आ गया था। ये दोनों अब अपनी मैरिड लाइफ में वापस हैप्पी हो गए थे। अनिरुद्ध ने नोरा को बहाना देना और अवॉइड करना स्टार्ट कर दिया और काव्या ने विक को। नोरा और विक दोनों डिप्रेस रहने लगे थे। इनको थोड़ी इरिटेशन भी होने लगी थी। ऐसे ही करते करते टू वीक्स निकल गए। विक तो काव्या से बात करने को इसके फ्लैट तक आ गया था। ये पॉजेसिवली काव्या को एक बार मिलकर बात करना चाहता था, बट यहाँ इसको अनिरुद्ध टकरा गया। विक अपसेट होकर वापस चला गया। फिर नोरा ने भी अपनी प्रेजेंस अनिरुद्ध को फील कराने को एक पियानो गिफ्ट कर दिया। आज काव्या के पेरेंट्स एक नाइट के लिए काव्या के घर आ जाते हैं। ये काव्या की शादी के बाद पहली बार यहाँ आए थे, तो अनिरुद्ध इनको इनकी शादी की एल्बम और कुछ मोमेंट्स दिखा रहा है। नेक्स्ट डे नोरा ने अनिरुद्ध को अपना एक डांस परफॉर्मेंस दिखाने बुलाया। नोरा ने अनिरुद्ध के गाए हुए एक सॉन्ग को अनिरुद्ध से बिना पूछे रेडी किया था। ये सॉन्ग अनिरुद्ध ने काव्या को डेडिकेट किया हुआ था और इसका ओरिजिनल था, तो ये काव्या से गुस्सा हो जाता है और दोबारा सॉन्ग ना यूज़ करने को बोलता है। नोरा ये बस अनिरुद्ध के क्लोज रहने को और उसको हैप्पी करने को कर रही थी, पर अनिरुद्ध तो उल्टा गुस्सा हो गया। फिर ये घर गया तो काव्या का फ़ोन रिंग हो रहा है। काव्या बिजी थी इसलिए अनिरुद्ध ने कॉल उठा लिया। ये कॉल ब्रोकर का था। विक ने इनके लिए मुंबई में घर खरीद लिया है, तो अभी अनिरुद्ध को काव्या के अफेयर के बारे में पता चल गया। बट घर पे काव्या के पेरेंट्स आए हुए हैं तो ये कुछ नहीं बोला। अभी काव्या विक से उस घर पे मिलने गई। मुंबई के इस घर का ड्रीम काव्या का था। विक तो न्यूयॉर्क जाना चाहता था, बट अब विक को लगने लगा था कि काव्या और इसके बीच डिस्टेंस आ रहा है। ये काव्या से बहुत लव करता है, उसको खोना नहीं चाहता, तो इसने काव्या के लिए यहीं पर घर खरीद लिया। विक ने काव्या को दिवाली तक का टाइम दिया कि काव्या इसके साथ रहेगी या अनिरुद्ध के साथ। फिर काव्या की क्लिनिक पर नोरा आई। ये काव्या को बस इतना बोलने आई थी कि अनिरुद्ध इसको छोड़ देगा।
अनिरुद्ध कावर्ड है, वो काव्या को कभी नहीं बोल पाएगा, इसलिए नोरा खुद काव्या को ये बोलकर चली गई। अब काव्या के पेरेंट्स चले गए हैं, तब काव्या ने अनिरुद्ध पर चिल्लाना स्टार्ट कर दिया। नोरा कौन है, इन दोनों के बीच ये कब से चल रहा है। अभी अनिरुद्ध भी विक के बारे में पूछने लग गया। गाइस फाइव इयर्स पहले अनिरुद्ध के फादर की डेथ के बाद पूरी फैमिली की रेस्पॉन्सिबिलिटी इस पर आ गई थी, तो अनिरुद्ध ने अपना ड्रीम, अपना पैशन सेक्रीफाइस कर दिया था। ये हंसना भी भूल गया था। दो साल तक काव्या अनिरुद्ध से बात करने को, उसको हैप्पी देखने को भी तरस गई थी। तब काव्या को विक मिला था और अनिरुद्ध अपने फादर की डेथ से तो शैटर था ही, पर तब काव्या ने अपना अबॉर्शन कराया था। इसको बेबी नहीं चाहिए था, पर अनिरुद्ध को चाहिए था, इसलिए अनिरुद्ध अपने उस डार्क फेज में काव्या से भी गुस्सा था और बोलना छोड़ दिया था। फिर इसको नोरा मिली, वो अनिरुद्ध को ऐसे ही सैड, डिप्रेस और इनकम्प्लीट लाइक करती थी, तो ये दोनों क्लोज आ गए थे। अब अनिरुद्ध और काव्या ने इस घर से अपना अपना सामान लिया और अलग हो गए। अनिरुद्ध नोरा के पास चला गया, बट काव्या विक के पास नहीं जा पाई। ये अब कहीं ना कहीं समझ गई थी कि अनिरुद्ध इसके अबॉर्शन की वजह से इससे गुस्सा था, तो काव्या विक से अलग हो गई। अब वन ईयर के बाद काव्या वापस अपने उसी फ्लैट पर आई जहां ये और अनिरुद्ध रहा करते थे। ये लोग इस फ्लैट को बेच रहे हैं। उस डे के बाद आज तक इन दोनों ने आपस में बात नहीं की थी। अभी नोरा की मूवी रिलीज हो चुकी है और अनिरुद्ध और नोरा के बीच रिलेशन ओवर हो चुका है। कभी-कभी प्यार ही काफ़ी नहीं होता रिलेशन को बनाए रखने को, तो किसी रीज़न से इनका रिलेशन वर्कआउट नहीं किया। अब अनिरुद्ध भी उसी फ्लैट पर काव्या से मिलने आ गया। इसको अब अपनी बाकी लाइफ काव्या के साथ ही जीनी है, काव्या को भी यही चाहिए। तो अब इस मूवी की हैप्पी एंडिंग हो गई। आई होप कि आपको मूवी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसके अलावा हमारी एक और फ्री सर्विस है जहाँ पे आप शॉपिंग में भी अच्छा खासा पैसा बचा सकते हो। इसमें बस आप लोगों का ही प्रॉफिट है। इसके बाद एक वीडियो प्ले होगी, उसको एंड तक देखना, आपको सब समझ आ जाएगा।
हे गाइस, ऑनलाइन शॉपिंग तो आप लोग करते ही होंगे, बट अगर वो शॉपिंग और भी ज़्यादा सस्ते में हो जाए, मैंने खुद ये रियलमी का हेयर ड्रायर ओनली फोर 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 रुपीज़ में बुक किया है। इसी के साथ ही साथ इधर आपको smartphone, smart watch, TV, shoes, clothes बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेंगे, जो कि लिमिटेड टाइम के लिए आपकी फेवरेट शॉपिंग प्लेटफॉर्म पर आती है, वो हम आपको बताएंगे। सो, ज्वाइन करने के लिए प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कीजिए। रजिस्टर करने के बाद सर्च करें सेव पैसा, देन ये रहा ग्रुप। अब आप ज्वाइन हो जाइए और ग्रुप में ज़रूर एक्टिव रहिए लिमिटेड डील्स को ग्रैब करने के लिए। ये डिस्क्रिप्शन के लिंक से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। सो, जल्दी ग्रुप ज्वाइन करें और ऑफर्स को ग्रैब करें।